Hello students, LLP Act for CA Foundation हम रिवीजन करने जा रहे हैं। ये फास्ट रिवीजन होगी, लेकिन एक एक वर्ड के साथ होगी, हैंड रिटन होगी, आप मेरे साथ लिख सकते हैं। एक पेज में एक क्लास में ये सारा हम करने जा रहे हैं। LLP Act CA Foundation में इंपॉर्टेंट चीज़ हमें ध्यान में ये रखना है, ये एक्ट की वेटेज ज़्यादा नहीं है, इसमें एग्जाम की वेटेज बहुत कम दी गई है, मिनिमम 3 से मैक्सिमम 6 नंबर तक। इस एक्ट को जब हम देखते हैं, वैसे तो ये एक्ट बहुत बड़ा है बेटा, 81 सेक्शंस हैं जो कि 14 चैप्टर्स में ये डिवाइडेड है, और साथ में इस एक्ट में 4 स्केड्यूल्स भी दिए गए हैं। तो इंपॉर्टेंट चीज़ हमें ये समझ में आती है कि भाई एग्ज़ाम की वेटेज आईसीएआई की जब इतनी है तो ये पूरा हमारे कोर्स में नहीं है। जितने सेक्शंस मैंने जिक्र किया आपसे वो सारे नहीं हैं, सिर्फ इस एक्ट का क्या है हमारे कोर्स में ओवरव्यू है, मोटा मोटा कह लीजिए ओवरव्यू है। तो बेटा सबसे पहले सेक्शन 1 आप सारे जानते ही होंगे, 3 चीज़ें होती हैं। शॉर्ट टाइटल, एक्ट का नाम क्या मैंने लिख दिया। नंबर 2 एक्सटेंट, ये एक्ट कहाँ एप्लीकेबल होगा, पूरा इंडिया में है, इंक्लूडिंग जे एंड के है। एंड तीसरी बात होती है कमेंसमेंट, कि इस डेट की, इस एक्ट की डेट ऑफ बर्थ क्या है। तो पहली बात एक्सटेंट में इंटायर इंडिया हो गया। अगर हम कमेंसमेंट की बात करें तो देखिए ऐसा है, ये बताया गया कि अलग-अलग सेक्शंस के लिए अलग-अलग डेट्स हो सकती हैं सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा। तो इसलिए बस इतना हमें पता होना चाहिए कि प्रेसिडेंट साहब ने यह एक्ट बना किस दिन, जिस दिन प्रेसिडेंट साइन करेंगे। तो प्रेसिडेंट साहब ने अपनी एसेंट which means sign किए, और वो किए सेवन्थ जनवरी 2008 नहीं, ध्यान रखें 2009। लेकिन इसके अधिकतर सेक्शंस जो आए हैं, तो मैनी सेक्शंस इसके आए, वो आए थर्टी फर्स्ट मार्च 2009 को, वो नोटिफाई किए गए सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से। सेक्शन 2 बच्चों नेचुरल है, डेफिनेशंस के ऊपर होता है, तो सारी डेफिनेशन भी हमारे कोर्स में ऑब्वियसली नहीं है। तो मेन डेफिनेशन आती है सब सेक्शन डी में। वैसे मैं एग्जैक्टली कहूँ तो इसके सारे के सारे जो सेक्शंस हैं डेफिनेशन के लिए वो सेक्शन 2 है, सब सेक्शन 1 है, आगे क्लॉजेज हैं ए बी सी डी। बिल्कुल टेक्निकल कहें तो टेक्निकल कहें तो टू वन डी कहिए, ना कि टू डी, लेकिन मैं नॉर्मल वे में ऐसे ही चलूँगा। तो टू डी में डेफिनेशन आती है बेटा, बॉडी कॉर्पोरेट एलएलपी क्या है? एक बॉडी कॉर्पोरेट है। बॉडी बॉडी कॉर्पोरेट आप सारे जानते होंगे, एक अलग से आपकी क्या है, पहचान है। तो हम इसे कहते हैं कि आप क्या हैं, एक सेपरेट लीगल एंटिटी है, अलग से आर्टिफिशियल पर्सन है। क्योंकि आप आर्टिफिशियल पर्सन हैं तो आपका क्या होगा, परपेचुअल सक्सेशन। इसका मतलब है फॉर फॉर एवर कॉन्टिन्यूटी। मतलब एलएलपी के अगर पार्टनर्स की डेथ भी हो जाए, LLP won't come to an end. तीसरी बात, अगर चेंज, डेल्टा चेंज, अगर चेंज हो जाता है पार्टनर्स में तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। किसको फर्क नहीं पड़ेगा? नेचुरल है, एलएलपी को कोई फर्क नहीं पड़ेगा, no effect on LLP. LLP as usual चलती रहेगी, कोई राइट्स, एग्जिस्टेंस, किसी चीज़ पे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। तो ये एक बॉडी कॉर्पोरेट है। ये जो आंसर अभी मैंने लिख के दिया, बॉडी कॉर्पोरेट का जो मीनिंग दिया, ये जो तीनों चीज़ें हैं ये आपने ध्यान रखनी है। ये डेफिनेशन का हिस्सा है, सच नहीं आता, ये बेसिक मैंने मीनिंग दिया है। और ये चीज़ आती है बेटा सेक्शन नंबर तीन के अंदर। सेक्शन नंबर थ्री मतलब जब आप बॉडी कॉर्पोरेट पढ़ते हैं तो उसके साथ सेक्शन तीन को साथ में लेकर के चले, उसको साथ में पढ़ें। अब अगर हम बिल्कुल डेफिनेशन के लिहाज से देखते हैं, टू वन डी के अंदर अगर हम इसकी बात करें तो इसके अंदर हैं तीन चीज़ें कि भाई बॉडी कॉर्पोरेट है तो बॉडी कॉर्पोरेट का मतलब क्या है, तो इन्होंने कहा body corporate means company as defined, जो कि डिफाइंड है नेचुरल है कहाँ, अंडर कंपनीज एक्ट में, एंड इंक्लूड्स, कहता है इसे हम बॉडी कॉर्पोरेट मान लेंगे। और ये हैं तीन चीज़ें। तो कहता है आप एलएलपी हैं और यहाँ पे तीन चीज़ें ऐसे बनती हैं कि आप या तो रजिस्टर्ड हैं कहाँ पे, इसी एक्ट में, LLP act of 2008, under this act, या फिर आप एलएलपी हैं, रजिस्टर्ड हैं, लेकिन कहाँ हैं, आउटसाइड इंडिया, जिसे आप कहेंगे फॉरेन एलएलपी। तीसरा, कंपनी है, रजिस्टर्ड है, लेकिन कहाँ है, आउटसाइड इंडिया, तब भी आप बॉडी कॉर्पोरेट हैं। But DNI stands for does not include, इनको हमने बॉडी कॉर्पोरेट नहीं मानना है। That is corporation soul, कि सोल प्रोप्राइटरशिप वगैरह को नहीं मानना है, कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ को भी एलएलपी हम नहीं मानेंगे। और तीसरा है अदर्स, कोई और जो कि क्या हो, नोटिफाइड बाय सेंट्रल गवर्नमेंट हो, उसको हम बॉडी कॉर्पोरेट नहीं मानेंगे। इसके बाद डेफिनेशन में आ जाता है टू ई के अंदर बिजनेस, और ये बिल्कुल पार्टनरशिप एक्ट में आपने पढ़ी हुई है तो सेम वैसे ही डेफिनेशन है। कहता है बिजनेस इंक्लूड्स तीन बातें हैं बेटा, top T O P, T for trade, O for occupation and P for profession कहें, और प्रोफेशन के साथ एक शब्द आप और ले सकते हैं, that is services. इसके बाद ई के बाद J, that is designated partner. तो दरअसल डेजिग्नेटेड पार्टनर के बारे में अगर आपने पढ़ना है तो टू जे के अंदर डेफिनेशन में कुछ नहीं दिया हुआ, यही बताया गया है ये एक पार्टनर है जो कि क्या है, डेजिग्नेशन उसको ये मिला है अंडर सेक्शन सेवन। तो इसका आंसर हम कहाँ देखेंगे, सेक्शन सेवन में देखेंगे बेसिकली। तो सेवन से पहले फाइव और सिक्स पढ़ाना ज़रूरी है, तो सेवन अच्छे से समझ में आता है, तो सेवन को हम बाद में लेते हैं। Then के के अंदर आता है आपका एंटिटी। तो एंटिटी आप जानते हैं एक बिजनेस फॉर्म है, तो सिंपल सी दो बातें हैं इसके अंदर, मीन्स एंड इंक्लूड्स। तो भाई मीन्स में क्या है, कोई भी बॉडी कॉर्पोरेट कह लीजिए, साथ में एंड इंक्लूड्स में आ सकता है एक पार्टनरशिप फर्म भी आ सकती है for the purposes of certain sections. Firm का मतलब जो पार्टनरशिप एक्ट 1932 वाली है उसकी बात कर रहे हैं हम। सबसे इंपॉर्टेंट डेफिनेशन यहाँ टू एल के अंदर आती है, वेरी इंपॉर्टेंट, स्टार डाल रहा हूँ मेरी तरफ से, और ये है डेफिनेशन आपकी फाइनेंशियल ईयर के ऊपर। एलएलपी के लिए हम फाइनेंशियल ईयर देख रहे हैं, तो फाइनेंशियल ईयर का मतलब क्या है, तो सिंपली ऑब्वियसली पीरियड कहाँ से जो स्टार्ट होगा पहली अप्रैल से और कहाँ ख़त्म हो जाएगा, नेचुरल है, पहली अप्रैल से स्टार्ट होके थर्टी फर्स्ट मार्च तक। और थर्टी फर्स्ट मार्च हमें कौन सा लेना है, अगले बरस का, तो हम इसे कहते हैं फॉलोइंग ईयर, अगला बरस। लेकिन यहाँ सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है एक्सेप्शन, कि that means हमें समझने को ये मिला कि फाइनेंशियल ईयर बारह महीने का टाइम पीरियड है, लेकिन ये अठारह महीने भी हो सकता है। कब हो सकता है, if LLP, आपने एलएलपी क्या करी है, इनकॉर्पोरेट करी है, मीन्स बनाई है, और ये बनाई है आपने आफ्टर थर्टीएथ सितंबर, तो यूँ पकड़ लीजिए पहली अक्टूबर या उसके बाद बनाई है, तो क्या होगा, अगर उसके बाद बनाई है तो कहता है financial year to end, financial year to end कब, on thirty first March of year next following year. इसका मतलब है अगले इकतीस मार्च के उससे नेक्स्ट इकतीस मार्च। तो यहाँ मोटा मोटा आप ये ध्यान रखें कि फाइनेंशियल ईयर जो है अठारह महीने का भी हो सकता है, लेकिन ये जीवन में एक बार होगा जब आपने एलएलपी की क्या करी है, इनकॉर्पोरेशन। मीन्स हर बार अठारह महीने नहीं होगा, तेरह भी नहीं हो सकता, बारह महीने ही रहेगा। There after बेटा क्लॉज एम के अंदर आ जाता है आपका फॉरेन एलएलपी। जैसे हम बॉडी कॉर्पोरेट में पढ़ रहे थे कि आप हिंदुस्तान के बाहर रजिस्टर्ड हैं, तो फॉरेन एलएलपी का मतलब क्या है भैया, दो बातें हैं, सिंपल सी बात, आप एलएलपी हैं, फॉर्म्ड हैं और आप रजिस्टर्ड हैं, लेकिन कहाँ हैं, नेचुरल है, आप आउटसाइड इंडिया रजिस्टर्ड हैं, लेकिन प्लस, प्लस मीन्स कह लीजिए एंड, आपने क्या किया है, इस्टेब्लिश किया है, मतलब बना रखा अपना क्या, प्लेस ऑफ बिजनेस, आपका भारत में प्लेस ऑफ बिजनेस है।
इंडिया में आपने कोई दुकान मकान कुछ भी है आप कर रहे हैं। एंड क्लॉज नंबर एन में आता है बेटा एलएलपी। तो एलएलपी का मतलब क्या हो गया, एक पार्टनरशिप है और ये पार्टनरशिप क्या करी आपने, दो बातें, फॉर्म्ड एंड रजिस्टर्ड, बनाई है, रजिस्ट्रेशन करवाई है, नेचुरल है, कहाँ करवाई है, under LLP act of 2008। And clause number two O के अंदर ये अच्छी डेफिनेशन आती है एलएलपी एग्रीमेंट। तो एलएलपी बनी है तो एग्रीमेंट तो होगा बेटा, तो एग्रीमेंट किसके बीच में होगा, तो पहली बात है ये एक रिटर्न एग्रीमेंट होगा और ये रिटर्न एग्रीमेंट होगा बिटवीन, हम सोचते हैं पार्टनर्स के बीच में होगा, दो बातें हो सकती हैं, ये पार्टनर्स के बीच में भी हो सकता है एंड पार्टनर्स एंड एलएलपी के अंदर। तो एग्रीमेंट से पता क्या चलता है, इस एग्रीमेंट से डिटरमिन होते हैं राइट्स एंड लायबिलिटीज़। तो हम सोचते हैं राइट्स एंड लायबिलिटीज़ किसके होंगे, हम दोबारा से ये सोच लेते हैं कि सिर्फ पार्टनर्स के बीच में होंगे, नहीं, राइट्स एंड लायबिलिटीज़ ये सेम आंसर ऊपर वाला ही है, बिटवीन पार्टनर्स भी एंड, uh, पार्टनर्स टुवर्ड्स एलएलपी भी, uh, जो आपके राइट्स ऑब्लिगेशंस होंगे यहीं आएंगे। लास्ट डेफिनेशन क्यू से आती है और ये आती है पार्टनर की। तो पार्टनर का मतलब तो सिंपल सा है, मींस एनी पर्सन, बड़ा अच्छा वर्ड है ये, एनी पर्सन, और जिसके बारे में हम सेक्शन नंबर पाँच में पढ़ेंगे कि पर्सन जो है इंडिविजुअल भी हो सकता है और कोई बॉडी कॉर्पोरेट भी हो सकता है। एनी पर्सन who becomes, तो नेचुरल है, क्या बन गया अगला, पार्टनर बन गया, किसमें बन गया, एलएलपी में बन गया। इन एलएलपी कैसे बन गया, ऊपर वाला पॉइंट हमारा था एज पर एलएलपी एग्रीमेंट के द्वारा वो बन गया जी पार्टनर। तो इतनी ही बेटा हमारे कोर्स में क्या है, डेफिनेशंस है। तो इसके बाद हम मूव करते हैं सेक्शन नंबर चार की तरफ। सेक्शन नंबर चार प्योरली वन लाइनर है और सेक्शन चार कहता है non applicability of partnership act, कि एलएलपी के ऊपर नहीं लगेगा। Non applicability of partnership act, natural है कौन सा, नाइनटीन थर्टी टू वाला, इस एक्ट के ऊपर उसका कोई लेना देना नहीं है। Section five six seven, they are very important sections for your course. तो सेक्शन पाँच छः सात कह लीजिए पार्टनर्स के ऊपर ही आता है। तो सेक्शन नंबर पाँच कहता है, इसमें यूं कहिए दो बातें हैं, यूं कह लीजिए who can be partner, partner कौन हो सकता है, मेन बात तो ये आती है, इसी के ऊपर सेकंड चीज़ बनेगी। तो बेटा इन्होंने कहा एनी पर्सन, कोई भी व्यक्ति क्या हो सकता है, एलएलपी में पार्टनर हो सकता है। तो कहने का मतलब है एनी पर्सन को हम दो कैटेगरी में ले सकते हैं कि एज ए पार्टनर आप एक इंडिविजुअल भी हो सकते हैं और एलएलपी में बॉडी कॉरपोरेट भी पार्टनर हो सकती है। लेकिन सेकंड क्वेश्चन इसलिए है, अगर इंडिविजुअल पार्टनर है तो उसके लिए बेटा कुछ कंडीशंस हैं और ये हैं तीन कंडीशंस जो हमें ध्यान में रखनी है।
पहली बात है, आप अनसाउंड माइंड के नहीं होने चाहिए, तो यूँ कह लीजिए आप क्या होने चाहिए, साउंड माइंड के होने चाहिए। नंबर दो, आप इंसॉल्वेंट डिक्लेयर नहीं होने चाहिए। कहने का मतलब है not insolvent declared which means adjudicated ना हो, और ना ही not applied for insolvency, ना ही आपने इंसॉल्वेंट होने के लिए अप्लाई किया हो। तो ये तीन कंडीशन है इंडिविजुअल के लिए। Section number six again very nice one, ये कहता है कम से कम कितने पार्टनर्स होंगे। तो बता दूं, पहली बात तो मैक्सिमम पार्टनर्स की बात नहीं है, तो मैक्सिमम पार्टनर्स के ऊपर ऐसा कोई लिमिट नहीं है, तो मिनिमम होंगे जी दो पार्टनर्स होंगे। अब इंटरेस्टिंग क्यों है, क्योंकि इस सेक्शन के ऊपर PP stands for practical problem आ सकती है। कहता है दो पार्टनर हमें चाहिए ही चाहिए, लेकिन हुआ क्या, अगर ये रिड्यूस हो गए, अगर आपके पार्टनर रिड्यूस हो गए टू वन, एक ही रह गया, और साथ में आपने क्या क्या किया, and business is carried on, और आप काम करते रहे for more than six months, तो that means छः महीने तक काम कर लो, कोई टेंशन नहीं है, छः महीने से ज़्यादा करोगे प्रॉब्लम हो जाएगी। And only partner knowing it, और जो एक पार्टनर रह गया था उसे मालूम है कि मैं अकेला ही रह गया हूँ, तो क्या होगा, तो वो पर्सनली लायबल हो जाएगा। किसके लिए, डेट्स ऑफ एलएलपी। कौन से डेट्स ऑफ एलएलपी, ये भी ध्यान रखिए, वो डेट्स ऑफ एलएलपी जो हुए हैं आफ्टर छः महीने के बाद, मतलब छः महीने तक तो एलएलपी की क्योंकि अलग से पहचान है, उसके डेट उसी के रहेंगे, लेकिन बाद में वो किसके बन जाएंगे, इस आदमी के, क्योंकि इसका फ़र्ज़ था कि एक से एलएलपी नहीं बनती, एक बंदा और क्या करे, ये एक व्यक्ति को और ऐड ऑन करे, इसने नहीं किया। ये आ गया जी section seven, again very important one, that is DP stands for designated partner. देखिए डेजिग्नेटेड पार्टनर का मतलब होता है, देखिए आप एक अलग से आपकी पहचान है, आपको बहुत सारे कंप्लाइंसेस करने हैं मिनिस्ट्री ऑफ कॉरपोरेट अफेयर्स के पास, रजिस्ट्रार के पास, तो हमें कुछ डेजिग्नेटेड पार्टनर चाहिए जिनकी ये ड्यूटी बनाई जाए। तो सेक्शन सेवन ने कहा डेजिग्नेटेड पार्टनर कम से कम हमें दो होने, दो चाहिए, और ये दो कौन से होंगे, जो क्या है, इंडिविजुअल्स हैं, मतलब बॉडी कॉरपोरेट तो इंसान नहीं है तो उसके ऊपर ड्यूटी नहीं डाली जा सकती, तो हमें इंडिविजुअल ही चाहिए। और इंडिविजुअल में से वन, उनमें से एक क्या होना चाहिए, भारत में रेजिडेंट होना चाहिए। टू बी रेजिडेंट नेचुरल है कहाँ, इंडिया में। और रेजिडेंट कब होगा, अगर आपका स्टे कम से कम 182 डेज है, और ये 182 डेज इस साल हमने नहीं देखने हैं, ये हमें देखने हैं प्रोसीडिंग फाइनेंशियल, ये हमें देखने हैं प्रोसीडिंग जिसका मतलब है पिछले साल में। तो इस साल नहीं देखना, पिछले साल आप इंडिया में कम से कम 182 डेज रहे हों। तो इसलिए समस्या क्या आई, हमने कहा डीपी होंगे इंडिविजुअल, if all partners क्या है आर बॉडी कॉर्पोरेट, तो क्या होगा, क्योंकि वो तो इंसान नहीं है, तो इन बॉडी कॉर्पोरेट्स को क्या करना है, आ, अपने नॉमिनी बताने हैं। नॉमिनी मीन्स रिप्रेजेंटेटिव, और वो कितने बताने होंगे, दो, और ये दो क्या होने चाहिए, नेचुरल है, इंडिविजुअल होने चाहिए। तीसरी बात ये आती है, अगर आपके पार्टनर्स क्या हैं, इंडिविजुअल एंड बॉडी कॉर्पोरेट हैं, तो डीपी कौन होंगे, डीपी ओनली इंडिविजुअल ही होंगे। तो जब आपने डीपी बनना होता है तो ऐसा है कि डीपी बनने का एक सिंपल सा थोड़ा सा हम प्रोसीजर की भी बात करें तो डीपी बनने के लिए आपको अपनी कंसेंट देनी पड़ती है, राइटिंग में देनी पड़ती है, और ये कंसेंट की फाइलिंग करनी पड़ती है एलएलपी को किसके पास, रजिस्ट्रार के पास करनी पड़ती है with in prescribe time period, जो कि होता है 30 दिन, प्रिस्क्राइब्ड फॉर्म फॉर्म में करनी पड़ती है। और डीपी बनने के लिए आपको लेना पड़ेगा रजिस्ट्रार से designated partner identification number, DP in कह लीजिए, आपको नंबर लेना पड़ेगा। इसके बाद स्टूडेंट्स क्वेश्चन जो स्टार्ट हो जाता है वो हो जाता है इनकॉर्पोरेशन के ऊपर, मतलब ये पार्टनर्स पुर्टनर्स हो गया। तो इसके बाद आपको ध्यान रखना चाहिए कि भाई एलएलपी की क्या करवानी ज़रूरी है, नेचुरल है बेटा, रजिस्ट्रेशन करवानी होगी, तो उसे हम कहते हैं इनकॉर्पोरेशन। तो इनकॉर्पोरेशन के ऊपर क्योंकि मैं सेक्शन वाइज चल रहा हूँ तो सबसे पहली बात सेक्शन 11 में इनकॉर्पोरेशन का प्रोसीजर बताया गया है। तो इनकॉर्पोरेशन के प्रोसीजर में क्या है कि आपने नेचुरल है अप्लाई करना है किसमें, एज I said prescribe क्या होता है, हर जगह ये कॉमन वर्ड होते हैं, form fees manner, form fees manner. जैसे मैं फॉर्म की बात करूं, यहाँ पे ई फॉर्म, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक फाइलिंग होती है, ई फॉर्म नंबर 2 है, वो आपने फाइल करना होता है। और जब आप ये फाइल करते हैं तो ध्यान दीजिए कम से कम इसके ऊपर दो पर्सन्स क्या करेंगे, अपने साइन करेंगे। और जब आप इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट फाइल करते हो तो ये दो पर्सन्स इसके ऊपर साइन भी करेंगे, तो हम इसे कहते हैं सब्सक्राइबर्स, जिसका मतलब है ये लोग क्या करेंगे, साइन करेंगे। और आपको बताना होता है कि हम क्या करने वाले हैं, लॉफुल बिजनेस करने वाले हैं, और ये बिजनेस सिर्फ एंड सिर्फ प्रॉफिट्स के लिए होगा, that means NPO type कोई चीज़ नहीं होगी। Then साथ में आपने क्या देना होता है, एक स्टेटमेंट देनी होती है। ये स्टेटमेंट होती है कि सारे के सारे हमारी तरफ से कंप्लायंसेस जो जो ज़रूरत रिक्वायरमेंट है एलएलपी बनाने की वो फुलफिल कर दी गई है। और इसके ऊपर बेटा साइन करने होते हैं जो आपने प्रोफेशनल हायर किया है इस काम के लिए। और प्रोफेशनल कौन होता है, CA, chartered accountant, cost accountant, CS या आपने जो एडवोकेट हायर किया हो।
एंड वन सब्सक्राइबर, कि हमने कहा था कम से कम दो लोग अप्लाई करेंगे तो उनमें से एक सब्सक्राइबर भी साइन करेगा। हमने सारे कंप्लाइंसेस कर दिए हैं। जब आप इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट फाइल करते हो तो उसके कंटेंट्स भी होते हैं, तो आप बेसिक सी चीज़ें एलएलपी की क्या बताओगे, उसका नाम क्या है, उसका रजिस्टर्ड ऑफिस क्या है और वो किस कार्य के लिए, बिजनेस के लिए बनी है। पार्टनर से रिलेटेड भी आप उनका नाम एंड एड्रेस वगैरह बताएंगे। इसके अलावा कोई भी प्रिस्क्राइब्ड इंफॉर्मेशन है वो आपको अप्लाई करनी है। मेन ध्यान रखना है, अगर आपने कोई भी फॉल्स स्टेटमेंट या पर्टिकुलर्स यहाँ भर दिए हैं तो तैयार रहिए जेल जाने के लिए, ससुराल जाने के लिए, कि जो कि दो बरस हो सकती है, एंड साथ में शगन, जिसका मतलब है फ़ाइन लगेगा आपके ऊपर दस हज़ार से लेते हुए पाँच लाख, K for ten thousand minimum and पाँच लाख मैक्सिमम आपके ऊपर लगाया जा सकता है। तो ये भाई हमने रजिस्ट्रार के पास क्या कर दिया, अप्लाई कर दिया। अब सेक्शन ट्वेल्व कहता है अगर रजिस्ट्रार साहब क्या है, उनको अप्लाई किया था, अगर वो सेटिस्फाइड हो जाते हैं हमारे कागजों से, और ये है विद इन फोर्टीन डेज, चौदह दिन के भीतर भीतर जब हमने अप्लाई कर दिया था, अगर वो हो जाते हैं जी संतुष्ट, तो वो हमें क्या कर देंगे, वो हमें रजिस्टर कर देंगे और हमें क्या इशू कर देंगे, सर्टिफिकेट इशू कर देंगे। और ये सर्टिफिकेट क्या हो गया, ये date of birth of LLP हो गया, और ये कॉन्क्लूसिव होता है, जिसका मतलब होता है इसे कोर्ट में किसी ग्राउंड पे चैलेंज नहीं किया जा सकता है। और जैसे ही ये मिल जाता है आप क्या बन जाते हैं, बॉडी कॉरपोरेट, और सारी एलएलपी की फीचर्स आपके ऊपर एडवांटेज आपको मिलना स्टार्ट होता है। आप हर चीज़ वो कर सकते हैं जो आपको अलाउड है, और जो आपको कंप्लाइंसेस जिसे हम कहते हैं सफरिंग्स, वो भी आपको बेयर करनी पड़ेंगी। तो ये हो गया जी ग्यारह बारह। और सेक्शन नंबर जो तेरह है, सेक्शन नंबर जो थर्टीन है, ये डील करता है जी आपके रजिस्टर्ड ऑफिस के ऊपर। एक पक्का एड्रेस ज़रूर होना चाहिए, क्योंकि कोई ना कोई आपको कम्युनिकेशन करना है तो एड्रेस तो हमें चाहिए। कोई मान लीजिए नोटिस देना है, जिसे आप नोटिस कह सकते हैं, कोई इंस्पेक्शन करनी है तो कोई जगह तो चाहिए भैया। तो इसलिए रजिस्टर्ड ऑफिस आप आर ओ सी को बताएंगे, रजिस्ट्रार को बताएंगे, I mean to से। और इसमें रजिस्टर्ड ऑफिस में कोई चेंज वगैरह भी करते हैं तो आपको ये रजिस्ट्रार को बताना ही बताना होता है। और अगर आप ये इसमें डिफ़ॉल्ट करेंगे तो जनाब तैयार रहिए, इसके ऊपर फिर से आपके ऊपर पेनल्टी लग सकती है। और ये है फ़ाइन, और ये फ़ाइन होगा भैया दो हज़ार रुपये से लेते हुए पच्चीस हज़ार रुपये तक। और ये फ़ाइन किसके ऊपर लगेगा, एलएलपी प्लस पार्टनर्स दोनों के ऊपर लग सकता है। There after हम बात करेंगे, आप एलएलपी बनाने जा रहे हैं तो उसका एक नाम होगा, that means उसका एक नेम तो हमें चाहिए चाहिए। तो नेम के ऊपर हमारे बेसिकली यहाँ पे तीन सेक्शन आ जाते हैं, पंद्रह, सोलह एंड सत्रह, तीन सेक्शन, फिफ्टीन, सिक्सटीन एंड सेवनटीन। तो सेक्शन नंबर बेटा फिफ्टीन, वैसे देखा जाए तो सही बनता है कि हम पहले बात करते हैं सोलह की, तो इसलिए सोलह फिर पंद्रह और सतारह ऐसे पढ़ें ज़्यादा अच्छा है, बट चलिए हम ऑर्डर में लिख रहे हैं। तो सेक्शन पंद्रह ये कहता है जब भी आप अपना नाम चूज़ करते हैं तो कुछ प्रोहिबिटेड वर्ड्स हैं, मतलब आप ये शब्द इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। तो भाई ये कौन से शब्द हैं? कहता है ये शब्द हैं जो कि अनडिज़ायरेबल हैं, आ, कुछ नाम ऐसे हैं जो गलत हैं, आप नहीं इस्तेमाल कर सकते, जैसे प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट, ऐसे वर्ड ना इस्तेमाल करें। या आपका नाम क्या है, सेम, सिमिलर, रिजेंबलिंग, किसी और से मिलता जुलता है, वो नाम ना इस्तेमाल करें। या कोई ट्रेड मार्क्स एक्ट में किसी ने रजिस्ट्रेशन करवा रखी है, ये ट्रेड मार्क्स एक्ट है 1990 का, 1999 का, तो आप ऐसा इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। Then ये कहता है कि भाई आपने एक चीज़ का और ध्यान रखना है, आपने अपने नाम में लास्ट वर्ड्स क्या लिखने हैं, एलएलपी लिखने हैं, चाहे उसको फुल फॉर्म में लिख लो या एक्रोनियम शॉर्ट फॉर्म में आप लिख सकते हैं। और 16 कहता है जब आपने नाम के लिए क्या करना है, अप्लाई करना होता है पहले, क्योंकि हमें देखना होता है कि कहीं नाम ऐसा तो नहीं कि जो अनडिज़ायरेबल है, या आपने अप्लाई करना है रजिस्ट्रार साहब के पास। तो अगर वो सेटिस्फाइड होते हैं कि हाँ जी, और अप्लाई करने में पॉइंट वही है, फॉर्म, मैनर, फीस ही वो, तो अगर वो सेटिस्फाइड हैं वो तीन महीने के लिए आपका नाम क्या कर देते हैं, रिजर्व, कि भैया अब आप अपनी एलएलपी बना सकते हैं। और अगर कल आपने नाम चेंज करना हो तो तब भी ये सेम का सेम यही प्रोसीजर आपके ऊपर लगता है। और अगर मैं फॉर्म का जिक्र करूँ तो ये ई फॉर्म वन में आप अप्लाई करते हो नाम वगैरह के लिए या चेंज के लिए। सेक्शन 17 कहता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट आपको कह सकती है अपना नाम बदलो, चेंज ऑफ नेम। वैसे देखा जाए तो नाम आप बदल सकते थे अपनी मर्जी से भी। और यहाँ पे है थोड़ा हम बात करेंगे कंपलसरी, क्योंकि डिफ़ॉल्ट आपने किया है और प्रश्न ये है आपने डिफ़ॉल्ट किस चीज़ का किया है, ये वाला प्रोहिबिटेड वर्ड्स आपने इस्तेमाल कर लिए हैं, तो आपको नाम बदलना पड़ेगा। इसके लिए क्या है, सेंट्रल गवर्नमेंट आपको एक नोटिस जारी करेगी। तो सेंट्रल गवर्नमेंट नोटिस देगी, ये देगी तीन महीने के अंदर अंदर अपना नाम बदलो, लेकिन ये टाइम पीरियड में आप एक्सटेंशन ले सकते हो क्योंकि रिजेंबलिंग वगैरह है। लेकिन अगर आप नाम नहीं बदलेंगे, स्टिल आप डिफ़ॉल्ट करते हैं, तो स्वाभाविक सी बात है आपके ऊपर पेनल्टी लगेगी, और वो लगेगी LLP एंड डीपी के ऊपर, मतलब नॉर्मल पार्टनर्स के ऊपर नहीं लगेगी, क्योंकि डेजिग्नेटेड पार्टनर ही कंप्लाइंसेस के लिए जिम्मेवार हैं। तो ये है मिनिमम दस हज़ार और मैक्सिमम है पचास सॉरी मिनिमम है दस हज़ार एंड मैक्सिमम है पाँच लाख रुपए तक आपको लग सकता है। जबकि डीपी की बात करें तो उनको दस हज़ार से लेके एक लाख तक मिनिमम मैक्सिमम इस तरह से आपको ये फाइन लग सकते हैं। एंड there after ये इसके बाद uh, हमारा जो कोर्स में आता है वो है पार्टनर्स से रिलेटेड चीज़ें कि पार्टनर्स के राइट्स, उनकी लाइबिलिटीज़ किस तरह से होंगी। अच्छा, इसमें देखिए अगर हमने क्योंकि 11, 12, 13 अगर आपने 14 भी ऐड ऑन करना हो सेक्शन, तो जैसे आपकी इनकॉर्पोरेशन हो जाती है आप क्या बन जाते हैं, सेपरेट लीगल एंटिटी। मतलब वही जो सेक्शन थ्री में मैं बात कर आया था कि आप एक अलग से पर्सन बन जाएँगे। तो इसके बाद ये थोड़ा पार्टनर्स से रिलेटेड चीज़ स्टार्ट होती है, यूँ कह लीजिए पार्टनर्स और उनके रिश्ते, राइट्स, ड्यूटीज़, लाइबिलिटीज़, इस तरह के सेक्शंस हम स्टार्ट कर रहे हैं। तो ये है क्योंकि ओवरव्यू है सारा तो है नहीं। सेक्शन 22 में है, कहता how to become partner, आप किस तरह से पार्टनर बन सकते हैं। तो 22 ने कहा भाई साहब दो तरीके हैं पार्टनर बनने के। या तो क्या था जब आप इनकॉर्पोरेशन के लिए गए थे सेक्शन 11 में, या तो इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट में जो भी लोग थे जिन्होंने मैंने कहा था कम से कम दो लोग होने चाहिए सब्सक्राइबर जो हैं वो पार्टनर बन जाएँगे, या फिर आप LLP एग्रीमेंट से भी क्या बन सकते हैं, पार्टनर बन सकते हैं। सेक्शन 23 आता है आपके रिश्तों के ऊपर। रिश्तों का मतलब चलिए सिंपल वर्ड में ही हम चलते हैं, राइट्स एंड ड्यूटीज़ वगैरह कह लीजिए। तो आपके जो राइट्स एंड ड्यूटीज़ होंगे भाई सिंपल सी बात है, वो एज पर आपके एलएलपी एग्रीमेंट के हिसाब से होंगे। और if no agreement, but मान लीजिए अगर आपने कोई एग्रीमेंट नहीं बनाया किसी मैटर के ऊपर या एग्रीमेंट नहीं भी है, तो मैंने स्टार्टिंग में जिक्र किया था चार स्केड्यूल हैं, तो आपके राइट्स एंड ड्यूटीज़ जो होंगे एज पर फर्स्ट स्केड्यूल होंगे। और क्योंकि हमने कहा एलएलपी एग्रीमेंट, तो एक चीज़ और ध्यान रखिए, इस LLP एग्रीमेंट की फाइलिंग करनी होती है, वो आप समझ गए होंगे किसके पास करनी पड़ेगी, रजिस्ट्रार के पास, प्रिस्क्राइब्ड फॉर्म मैनर फीस के अंदर। Then आता है सेक्शन नंबर 24, अब आप पार्टनर नहीं रहे, सिसेशन।
ऑफ पार्टनर, आप कब पार्टनर नहीं रहेंगे? तो मैं इसको आसान भाषा में कहूँ तो आप पार्टनर नहीं रहेंगे, तीन सिचुएशन हो सकती हैं। एक कोड की कह लीजिए, अ डी एस इस तरह से कह लीजिए, ए से कह लीजिए, दो बातें आ जाती हैं इसमें। आपने एग्रीमेंट बना रखा था एलएलपी का, तो उस हिसाब से आप फर्म को छोड़ के, एलएलपी को छोड़ के चले गए। और अगर नहीं भी बना रखा है तो if no agreement LLP, तो आप क्या कीजिए, आप रिज़ाइन कर लीजिए। और उसके लिए क्या देना है, आपने नोटिस देना है, राइटिंग में देना होता है, और ये तीस दिन का नोटिस होता है, और ये देना होता है आपने पार्टनर्स को देना है, टू पार्टनर्स। Then D से है, या तो देखिए डेथ हो गया है, या क्या हो गया है, डिक्लेयर हो गए हैं आप अनसाउंड माइंड के, एक कॉम्पिटेंट कोर्ट के द्वारा अनसाउंड माइंड, या फिर डिसोल्यूशन हो गई है, खुद बंद हो गई है भाई कौन, एलएलपी। और आई से है, या तो आप इंसॉल्वेंट क्या हो गए हैं, डिक्लेयर हो गए हैं, या आपने इंसॉल्वेंट डिक्लेयर होने के लिए क्या कर दिया है, अप्लाई कर दिया है, तो तब आप पार्टनर नहीं रहेंगे। और जब आप पार्टनर नहीं रहेंगे तो सिंपल सी बात ये आती है, परिणाम क्या होंगे। देखिए परिणाम में बड़ी सिंपल सी बात ये है, आप अपना शेयर ले लीजिए। शेयर कैसे बनेगा, आपकी कैपिटल से प्लस जो रिजर्व्स प्रॉफिट्स वगैरह में आपका हिस्सा है वो ले लीजिए, और लॉसेज हैं तो नेचुरल रिड्यूस हो जाएंगे। और आ, लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना, अगर आप फर्म छोड़ के जा रहे हो, अगर आपने नोटिस नहीं दिया तो ध्यान दीजिए, you will, आपकी जो ऑब्लिगेशन है वो कंटिन्यू रहेगी, क्योंकि एक तरह से आप यहाँ बन जाते हैं पार्टनर बाय होल्डिंग आउट, क्योंकि लोगों को बताना ज़रूरी है। इसके बाद जब आप छोड़ के जाओगे तो आज के बाद आपका कोई इंटरफेरेंस नहीं होना होगा, नेचुरल है इन मैनेजमेंट एलएलपी की। और एक ये भी चीज़ होती है, अगर डेथ हो जाए तो लीगल रिप्रेजेंटेटिव के ये हक हो जाते हैं कि उसको आपका हिस्सा मिले, या इंसॉल्वेंट हो जाता है तो कोर्ट का ऑफिसर होता है, ऑफिशियल रिसीवर, उसका हक बन जाता है कि वो आपका शेयर वगैरह ले सकता है। सेक्शन 25 कहता है जी, यूँ कह लीजिए कुछ बदलाव हुए हैं, चेंजेस। तो अगर चेंजेस हुए हैं भाई किस में हुए हैं, तो दो बातें हैं। अगर चेंजेस हुए हैं पार्टनर के नेम एंड एड्रेस में, तो उसे क्या करना है, उसे एलएलपी को इन्फॉर्म करना है, और इन्फॉर्म करने के लिए उसके पास हैं पंद्रह दिन। एलएलपी को आप इन्फॉर्म करें फिफ्टीन डेज़ के भीतर भीतर। दूसरी बात यह है कि अगर चेंजेस हुए हैं भाई, आ, तो यहाँ कुछ एलएलपी की ड्यूटी है। एक ड्यूटी तो इसी पॉइंट से रिलेटेड हो गई। नंबर दो ड्यूटी ये है, अगर चेंजेस की वजह ये भी हो सकती है न्यू पार्टनर ज्वाइंस, या कह लो पुराना पार्टनर सीजेस, मतलब पार्टनर बदल गए, कम या ज़्यादा हो गए, तो इन दोनों कामों में एलएलपी की ड्यूटी ये है वो रजिस्ट्रार को क्या दे, एक नोटिस दे, और ये कार्य उसे करना है तीस दिन के भीतर भीतर आपको रजिस्ट्रार साहब को ये बताना है। लेकिन इसमें एक इंटरेस्टिंग चीज़ ये आती है, अगर कोई नया पार्टनर की एडमिशन हुई है तो उसकी एक स्टेटमेंट ऑफ कॉन्सेंट उसकी भी आपने फाइलिंग करनी होती है। और अगर कोई पार्टनर सीज हो जाता है लेकिन उसको डाउट है कि एलएलपी जो है नहीं रजिस्ट्रार को बताएगी, नहीं फाइलिंग करेगी, तो वो क्या कर सकता है, ये खुद ही रजिस्ट्रार साहब को बता देगा कि मैं छोड़ के जा रहा हूँ। और फिर क्या होता है, रजिस्ट्रार एक पंद्रह दिन का भीतर भीतर एलएलपी से इस कंफर्मेशन का वेट करते हैं। लेकिन अगर एलएलपी ना भी बताए तो रजिस्ट्रार साहब अपने रिकॉर्ड में इसे डाल लेंगे। और इससे रिलेटेड अगर आप भैया डिफ़ॉल्ट करते हो तो ये देखिए पेनल्टी दोनों की है, एलएलपी की भी है, पार्टनर्स की भी है, तो इनके ऊपर 2000 से लेके पच्चीस हज़ार रुपये तक का फ़ाइन लगाया जा सकता है। इसके बाद वाले सेक्शंस इस तरह से आते हैं कि एज ए पार्टनर आपकी लाइबिलिटी बनती है एलएलपी की तरफ या पार्टनर्स की तरफ, तो थोड़ा सा राइट्स एंड ड्यूटी से हटके हम इस पे मूव कर रहे हैं। तो सेक्शन नंबर 26 ये कहता है जो पार्टनर है is agent, partner जो है एजेंट होता है एलएलपी का, not of other partners. तो that means जैसे नॉर्मल पार्टनरशिप में म्यूचुअल एजेंसी वाली बात होती थी वो यहाँ पे नहीं होगी। Then section number 27 कहता है लाइबिलिटी किसकी, लाइबिलिटी कितनी पहली बात तो, और किसकी, एलएलपी की। तो देखिए एलएलपी की जो लाइबिलिटी है किसके लिए होगी, फॉर एक्ट्स ऑफ पार्टनर्स, जो भी पार्टनर्स ने कार्य किए हैं तो तभी होगी अगर वो लोग क्या हों, या तो ऑथराइज्ड हों बेटा, या फिर उन्होंने काम जो किया है in ordinary course of business किया। और यहाँ पे बड़ा खूबसूरत पॉइंट ये आ जाता है, अगर उन्होंने ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस में काम किया है, चाहे उन्होंने रॉन्गफुल एक्ट किया हो, गलत किया हो, तब भी एलएलपी लाबल होगी, क्योंकि जो कार्य किया है वो ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस में किया है। लेकिन यहाँ पे अगर हम रिवर्स में देखें, एलएलपी लाबल नहीं होगी, आ, कब नहीं होगी, if third party, क्योंकि लाबिलिटी आपकी थर्ड पार्टी की तरफ होती है, if third party aware, third party को मालूम है कि जो पार्टनर है वो not authorised, वो ऑथराइज्ड नहीं है, और not a partner, कि थर्ड पार्टी को ये मालूम है कि ये व्यक्ति पार्टनर ही नहीं है, तो उसके कार्य के लिए एलएलपी लाबल नहीं हो सकती। तो 28 सेक्शन में भी आ, हम बात करेंगे इसी के ऊपर, सेम यही चीज़, लायबिलिटी, एक्सटेंट, बस एक चीज़ चेंज करेंगे हम, एलएलपी के बजाय हम वर्ड क्या ले आए, पार्टनर्स की लायबिलिटी। तो देखिए पार्टनर्स की लायबिलिटी मतलब पार्टनर्स की लायबिलिटी है तो हम क्या बात कर रहे हैं, उनकी पर्सनल लायबिलिटी की बात कर रहे हैं। तो पार्टनर्स तो पर्सनल लायबल नहीं होनी चाहिए क्योंकि एलएलपी अलग से क्या है, एक बॉडी कॉर्पोरेट है, तो हम ये कहेंगे नहीं है, तो उनकी लायबिलिटी एज सच तो नहीं है, बट येस है। वो कब हो सकती है, अगर ये लोग क्या करें, कोई रॉन्गफुल एक्ट करें जिनके लिए उसको ऑथराइजेशन ना हो, तो तो भैया उनकी पर्सनल लायबिलिटी बनेगी ही बनेगी, वरना ना ये लायबल नहीं है किसके लिए, एक्ट्स ऑफ एलएलपी, ना तो एलएलपी के लिए ये लायबल है, ना ही एक्ट्स ऑफ अदर पार्टनर्स, क्योंकि म्यूचुअल एजेंसी तो है नहीं, और एलएलपी की लायबिलिटी उसकी खुद की ही लायबिलिटी होती है। सेक्शन 29, तो 29 भैया ये आ गया जी, बिल्कुल नॉर्मल पार्टनरशिप एक्ट में सेक्शन 28 होता था partner by holding out, same वही चीज़ है। ये है partners liability by holding out. Holding out का मतलब ये हो गया आप पार्टनर नहीं हो लेकिन दूसरे को ये दर्शा रहे हो कि आप क्या हो, पार्टनर हो। तो मतलब यहाँ पे आप क्या कर रहे हो, रिप्रेजेंट्स किसी को बता रहे हो अदर एज पार्टनर, या फिर आप क्या कर रहे हो, परमिट कर रहे हो किसी को to be represented as partner, हो नहीं लेकिन ऐसा कर रहे हो आप, तो नेचुरल है आप लायबल हो जाओगे। तो यहाँ जो लायबिलिटी है वो किसकी है, वो ऐसे व्यक्ति की है, सच पर्सन की है, टुवर्ड्स नेचुरल है थर्ड पार्टी। और इंटरेस्टिंग चीज़ क्या है, लायबिलिटी ऑफ एलएलपी भी हो सकती है if takes credit. Credit का मतलब है बेनिफिट फॉर सच रिप्रेजेंटेशन, जो ये झूठ बोला गया फ्रॉम थर्ड पार्टी। तो अगर आपने थर्ड पार्टी से बेनिफिट लिया है तो भैया एलएलपी आप ही क्या होने वाले हो, लायबल होने वाले हो। तो बेटा इसके बाद सेक्शन 30 में आता है अनलिमिटेड लायबिलिटी, किसकी, ऑफ पार्टनर। अरे पार्टनर की तो अनलिमिटेड होती नहीं है एलएलपी में, लिमिटेड होती है। यही तो सबसे बड़ा फीचर था, क्योंकि एलएलपी क्या है, हाइब्रिड फॉर्म है, मतलब कुछ हिस्सा पार्टनरशिप का है और कुछ हिस्सा किसका है, कंपनीज एक्ट का है।
तो आपकी अनलिमिटेड लायबिलिटी का मतलब क्या हो गया? आपकी लायबिलिटी पर्सनल है। तो पर्सनल क्यों हुई आपकी लायबिलिटी? क्योंकि पक्का आपने क्या किया है, फ्रॉड किया है। और फ्रॉड किसके साथ किया है? नेचुरल है, किसी थर्ड पार्टी की तरफ आपने फ्रॉड किया है। तो प्रश्न यहाँ पे ये भी आता है, क्या सारे पार्टनर्स लायबल होंगे इसके लिए? तो हमें देखना होगा फ्रॉड में जो इन्वॉल्व पार्टनर्स हैं वो ही लायबल होंगे। तो नेचुरल है, यहाँ पेनल्टी तो खींच के होगी। एक तो फ्रॉड करने से किसी को नुकसान हुआ है तो आपको उसके लिए क्या देना पड़ेगा? आपको कॉम्पनसेशन भी देना पड़ेगा, साथ में बेटा जेल हो सकती है दो साल के लिए, लेकिन ये मैक्सिमम रहेगी, एंड फाइन भी आपके ऊपर लग सकता है, एंड है तो लगेगा ही लगेगा, और ये होगा मिनिमम पचास हज़ार और मैक्सिमम है बेटा पाँच लाख रुपए। देर आफ्टर थर्टी वन क्या है? विसल ब्लोइंग। इसका मतलब क्या है? एलएलपी में कुछ गलत कार्य हो रहा है तो किसी ने फिर सच बता दिया। तो किसने बताया होगा? नेचुरल है, किसी पार्टनर ने ही बताया होगा। कहने का मतलब है कोई फ्रॉड वगैरह हो रहे हैं तो इन्वेस्टिगेशन हो रही है। किसकी हो रही है? एलएलपी की हो रही है। कौन करा होगा? सरकार या नेचुरल है उसकी एजेंसीज कर रही होंगी। तो इसमें क्या हुआ, एक पार्टनर था, उसने ट्रुथ रिवील कर दिया, उसने सारा सच बता दिया। तो सच बता दिया तो हमने कहा थोड़ा आदमी ये शरीफ है, तो इस पार्टनर की जो लायबिलिटी है या पेनल्टी कह लीजिए वो क्या हो सकती है? कोर्ट के द्वारा, कोर्ट कहो या ट्राइब्यूनल, क्योंकि एलएलपी के लिए ट्राइब्यूनल है, तो कोर्ट या ट्राइब्यूनल उसकी पेनल्टी या तो रिड्यूस कर सकते हैं या पूरी तरह से उसे माफ़ कर सकते हैं। साथ में इस आदमी को, इस पार्टनर को एक प्रोटेक्शन दी जाती है। प्रोटेक्शन ये है क्योंकि इसने एलएलपी के अंदर हो रहे गलत कार्यों के ऊपर बता दिया था। एलएलपी जो है कांट इसके खिलाफ कोई नेगेटिव कार्रवाई नहीं कर सकती, जैसे कह लीजिए इसको डिसमिस करना, सस्पेंड करना, डिमोट करना, this and that etcetera आप उसके खिलाफ नहीं कर सकते। तो ये थी पार्टनर्स के रिश्तों के ऊपर या उनकी लायबिलिटी से रिलेटेड बातें। अब हम थोड़ी बुक्स के ऊपर बात करते हैं, जिसे हम कहेंगे फाइनेंशियल डिस्क्लोजर्स। और इसके ऊपर बेटा हमारे कोर्स में सिर्फ दो सेक्शन हैं, अच्छे हैं एग्जाम के लिए, 34 एंड 35। सेक्शन 34 एंड 35। 34 के अंदर कई चीज़ें आ जाती हैं, जैसे 34 कहता है कि भाई सबसे पहले तो आप क्या बनाओ, मेंटेन, क्या कीजिए आप बनाइए बुक्स। तो बुक्स बनाइए, तो बुक्स कैसे बनानी है, किसकी बनानी है? पहली बात बुक्स क्या होनी चाहिए, प्रॉपर होनी चाहिए। किसकी होनी चाहिए? ऑब्वियसली एलएलपी के अफेयर्स की होनी चाहिए। और ये ईच ईयर के लिए आपकी क्या बननी चाहिए, बुक्स बननी चाहिए। अब उसके लिए सिस्टम कौन सा फॉलो करें, डबल एंट्री सिस्टम। मेथड कौन सा, आप कैश या अक्रूअल बेसिस पे बुक्स बना सकते हैं।
कहाँ रखनी है ये बुक्स? एट रजिस्टर्ड ऑफिस। क्या ये बुक्स प्रिजर्व करनी होती हैं? यस, प्रिस्क्राइब्ड टाइम पीरियड है, वैसे बताऊँ तो आठ साल के लिए आपको ये प्रिजर्व भी करनी होंगी। और बुक्स के साथ साथ यहाँ हमें ये भी ध्यान रखना है एंड साथ में बनानी है एक statement of account and insolvency, जिसका मतलब कहीं सॉल्व इंसॉल्वेंट तो नहीं हो जाएगी LLP, statement of account and solvency. तो इसके लिए ये आपको एक स्टेटमेंट बनानी है और ये फाइल करनी होती है, ऑब्वियसली रजिस्ट्रार के पास आपने फाइल करनी है और इसके लिए टाइम पीरियड पक्का याद रख लो आप, विद इन सिक्स मंथ्स। और ये छः महीने कहाँ से स्टार्ट होंगे? Of end of financial year. That means financial year इकतीस मार्च को ख़त्म हुआ तो तीस सितंबर तक आपको ये फाइल करनी होती है। इसके ऊपर साइन करेगा आपका डेजिग्नेटेड पार्टनर। और अगर आप इसका एक फॉर्म नंबर याद रखना चाहो तो वैसे तो हर जगह आप लिख सकते हो प्रिस्क्राइब्ड, क्योंकि आपके कोर्स में ऐसा नहीं है, तो ये फॉर्म नंबर एट होता है। और जब बुक्स वगैरह बन गई तो इसका ऑडिट भी आपको करवाना पड़ सकता है। ऑडिट कौन करेगा? सीए करेगा, चार्टर्ड अकाउंटेंट करेगा। और यहाँ ध्यान ये रखना है कि सेंट्रल गवर्नमेंट एग्जम्प्ट कर सकती है ऑडिट से कुछ एलएलपीज को अगर चाहे तो, बाय एनओजी। एनओजी का मतलब है नोटिफिकेशन इन ऑफिशियल गैजेट से। 35 again very nice section, it talks about annual return, जिसका मतलब हो गया एलएलपी के बारे में हर एक चीज़, क्योंकि फाइनेंशियल में तो अकाउंट्स की बात है, तो एलएल की एलएलपी के बारे में हर एक चीज़ की एक आपने रिटर्न बना के नेचुरल है रजिस्ट्रार के पास एक प्रिस्क्राइब्ड फॉर्म ये वो उसमें इसकी फाइलिंग करनी है। मेन इसमें पॉइंट आता है कि आपने ये फाइलिंग करनी होती है विद इन सिक्स सिक्सटी डेज, और ये कहाँ से होंगे? Of end of financial year, जिसका मोटा मोटा मैं मतलब बताऊं तो 30 मई तक आपको ये फाइल करनी होती है। और इसके ऊपर अगर आप फॉर्म की बात करें, यस, तो ये फॉर्म नंबर 11 होता है जिसमें आपने फाइल करनी होती है। और इन दोनों सेक्शनों से रिलेटेड अगर आपका डिफ़ॉल्ट होता है तो दोनों की पेनल्टी, अच्छी बात यह है दोनों की पेनल्टी जो है वो सेम है। तो यहाँ पे जो पेनल्टी है ये है L L P and D P की। वाई डी पी क्योंकि कंप्लाइंसेस उन्हें करने हैं, इसलिए नॉर्मल पार्टनर बच जाएंगे। तो भैया जहाँ तक एल एल पी का सवाल है पच्चीस हज़ार से लेके पाँच लाख तक एंड डी पी दस हज़ार से एक लाख रुपया तक उनको भरना पड़ सकता है। तो विद this ये कॉन्सेप्ट हमारा समाप्त होता है फाइनेंशियल डिस्क्लोजर का। लेकिन इसके बाद आ, कह लीजिए कंसेप्ट आता है कि किसी और बिजनेस फॉर्म से हम कन्वर्जन करना चाहते हैं, मतलब कोई और बिजनेस फॉर्म से हम किस में कन्वर्ट होना चाहते हैं, इनटू एलएलपी। तो इसके ऊपर बेटा सेक्शन आता है तो 55 सेक्शन कहता है आप कन्वर्जन इनटू एलएलपी करना चाहते हैं, कहाँ से? फ्रॉम फर्म। आप नॉर्मल पार्टनरशिप से एलएलपी में आना चाहते हैं तो आपको यहाँ फॉलो करना पड़ेगा सेकंड स्केड्यूल में इसका प्रोसीजर बताया गया है। और 56 में है फ्रॉम, आप एक प्राइवेट कंपनी है उसे एलएलपी में आना चाहते हैं तो आपको फॉलो करना पड़ेगा प्रोसीजर थर्ड स्केड्यूल का। और ये है अगर आप अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी से एलएलपी में आना चाहते हैं तो आपको फॉलो करना है प्रोसीजर जो दिया है फोर्थ स्केड्यूल में। साथ में ये भी बताया गया कि आपको, अ, कन्वर्जन के कुछ इफ़ेक्ट्स हैं, कन्वर्जन के से रिलेटेड कुछ रजिस्ट्रेशन है वो करनी पड़ेगी। तो नेचुरल है जब आप एलएलपी में आ रहे हो तो रजिस्ट्रेशन तो होगी, किसके पास होगी? विद रजिस्ट्रार, जो हम ऑलरेडी इनकॉर्पोरेशन में पढ़ भी आए थे। अगर क्या है सेटिस्फाइड हैं तो आपको क्या इशू कर देंगे, वही सेक्शन 11 12 में, 12 में हमने पढ़ा था, वो आप सर्टिफिकेट दे देंगे। तो कन्वर्जन के इफेक्ट क्या होंगे? तो इफेक्ट ये होंगे भैया, जो पहले की पार्टनरशिप एक्ट थी, अ, में थे आप, मतलब आप फर्म थे, तो पहले के पार्टनर्स या शेयर होल्डर, क्योंकि आप पहले क्या थे, कंपनी थे, तो इनको अब नेचुरल है जो ये स्केड्यूल्स में, खास करके फर्स्ट स्केड्यूल में इनके राइट्स एंड ड्यूटीज क्रिएट हो जाएँगे एंड इनके सारे जो एसेट्स कह लें, लायबिलिटी, ऑब्लिगेशन, वो क्या हो जाएँगी, ट्रांसफ़र हो जाएँगी। नेचुरल है किसको ट्रांसफ़र हो जाएँगी, टू एलएलपी, वो अब एलएलपी का हिस्सा बन जाएँगे। इसके बाद कॉन्सेप्ट आता है बेटा, हम एलएलपी को बंद करने जा रहे हैं, वाइंडिंग अप एंड डिसोल्यूशन, भाई उसको बंद करने जा रहे हैं। तो तीन सेक्शन है, 63 कहता है हम इसे बंद कर सकते हैं वॉलंटरी, अपनी मर्जी से, और या कंपलसरी। कंपलसरी मीन्स लॉ के द्वारा आपको बंद किया जा सकता है। तो 64 में है कंपलसरी के ऊपर बात है, तो आपको बंद कौन कर रहा है, आपको ट्राइब्यूनल बंद कर रहा है कि भाई, और बंद क्यों कर रहा है, तो नेचुरल है उसके कुछ क्या होंगे, ग्राउंड्स होंगे। तो ग्राउंड्स में पहला आपका जो ग्राउंड आता है, छह ग्राउंड है यहाँ पे, तो पहला आता है कि जो एलएलपी का ही डिसीजन है कि एलएलपी को बंद कर दिया जाए, लेकिन किसके द्वारा बंद किया जाए, बाय ट्राइब्यूनल। या फिर क्या हुआ, पार्टनर्स जो हैं रिड्यूस टू वन, सिर्फ एक ही रह गया, और आज कितने महीने हो चुके हैं, छः महीने। तो ये हम पहले भी पढ़ाए थे कि भाई छः महीने तक तो काम चलेगा, लेकिन उसके बाद तो आपको पार्टनर क्या करने होंगे, बढ़ाने होंगे। Then है डेट्स, आप पैसे दे ही नहीं पा रहे हो, वापस नहीं कर रहे हो, अनपेड हैं, तो फिर बंद कर देना चाहिए, ट्राइब्यूनल यही कहेगा। Then आप देशद्रोह में कह लीजिए शामिल हैं। देशद्रोह का मतलब हो गया आप इंटरेस्ट ऑफ इंडिया के अगेंस्ट, जैसे सॉवरेंटी, इंटीग्रिटी एंड सिक्योरिटी, भारत के अगेंस्ट, उसकी अखंडता प्रभुता के खिलाफ आप काम कर रहे हैं। पांचवा पॉइंट है, आपने डिफ़ॉल्ट किया है किसमें, फाइलिंग, किसकी, थोड़ी देर पहले हम पढ़ के आए थे, ये आपकी statement of account, solvency, right, और ये आपकी एनुअल रिटर्न, सेक्शन 34 एंड 35 का कह लो डिफ़ॉल्ट कर रहे हैं आप for consecutively, consecutively is very important word over here, five years, पिछले पाँच साल से आप फाइलिंग करने ही कर रहे हो लगातार। सो कॉन्सिक्यूटिव वर्ड आपका छूटना नहीं चाहिए यहाँ पे, लगातार। वैसे चाहे टोटल आठ साल हो चलेगा, लेकिन लगातार नहीं होने चाहिए, लगातार हो गए आपको बंद कर दिया जाएगा। लास्ट है जस्ट एंड इक्विटेबल ग्राउंड, इसका मतलब है जहाँ tribunal, tribunal is quasi judicial body as good as court, उन्हें लगता है आपको बंद करना ही उचित रहेगा। एंड सेक्शन 65 कहता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट क्या बना सकती है, रूल्स बनाएगी भैया किस चीज़ के, वाइंडिंग अप के बना सकती है। तो यहाँ पे वाइंडिंग अप समाप्त होता है और ये एक सेक्शन का एक कॉन्सेप्ट आता है, सेक्शन नंबर, ये हमने बीच में, चलिए ये सेक्शन नंबर एक 59 फॉरेन एलएलपी के ऊपर, इसके ऊपर में हमने पहले भी बात कर ली थी, कहाँ कर ली थी, टू एम के अंदर, प्लीज़ वो मत भूलिएगा। टू एम क्या था, आप हिंदुस्तान के बाहर रजिस्टर्ड हो और अब्रॉड रजिस्टर्ड हो, प्लस आपका क्या होना चाहिए, place of business in India होना चाहिए। तो सिर्फ 59 ने एक ही वर्ड और कह दिया कि प्रोविजंस ऑफ फॉरेन एलएलपी के ऊपर क्या लगेंगी, प्रोविजंस ऑफ कंपनीज एक्ट 2013, उसके प्रोविजंस अंडर चैप्टर का, कंपनीज एक्ट का ये चैप्टर है, चैप्टर नंबर 22 है, जो कि आता है सेक्शन 379 से 393। तो वो फॉरेन कंपनी का जो चैप्टर है कंपनीज एक्ट में, वो प्योरली फॉरेन एलएलपी के ऊपर भी अप्लाई करेगा। Thereafter students, this is with regard to सेक्शन नंबर 66 यहाँ क्या है, बिजनेस ट्रांजैक्शंस कर रही हैं, कौन कर रहा है, बाय विथ बिजनेस ट्रांजैक्शन कर रहा है, कौन कर रहा है, पार्टनर कर रहा है, किसके साथ कर रहा है, एलएलपी के साथ कर रहा है। क्या कर सकता है, why not. Now what do you mean by transaction? Transaction यूँ भी हो सकती है लेंडिंग, आप लोन दे रहे हो एलएलपी को, या अदर्स, कोई किसी भी तरह का आप कोई कॉन्ट्रैक्ट एलएलपी के साथ कर सकते हैं, because you both are two separate persons. लेकिन अब पॉइंट है, ऐसी आपने ट्रांजैक्शन करी है तो इसका इफेक्ट क्या होगा? इफेक्ट ये होगा पार्टनर is third party. एक तरह से पार्टनर क्या है, थर्ड पार्टी है, किसके लिए, फॉर एलएलपी। जैसे एक आउटसाइडर, अ, एलएलपी के साथ कॉन्ट्रैक्ट कर रहा हो वैसे ही आप कर सकते हैं। सेक्शन 67 कहता है एप्लीकेशन की लगाया जा सकता है, क्या लगाया जा सकता है, of companies act to LLP. तो कंपनीज एक्ट की कुछ धाराएँ एलएलपी के ऊपर लग सकती हैं, जैसे ये मैं पॉइंट आपको इसलिए इधर दिखा रहा था, इस तरफ इसलिए लिखा, इसलिए 59 का जिक्र बाद में किया। जैसे फॉरेन कंपनी के ऊपर कंपनीज एक्ट की धाराएँ लग रही हैं, ऐसे 67 कहता है कंपनीज एक्ट की बाकी धाराएँ भी एलएलपी के ऊपर लगाई जा सकती हैं, because it's a hybrid form, company की फीचर है, पार्टनरशिप फर्म की फीचर है। तो ये कौन लगाएगा, नेचुरल है सी जी बाय ओ जी, जिसका मतलब है central government by notification in official gazette लगाएगी। लेकिन जब भी ये कोई नोटिफिकेशन आएगी, ये नोटिफिकेशन जो है ये पेश करनी होती है, लेड करनी होती है before both houses of parliament, जिसका मतलब है लोकसभा एंड राज्यसभा में ये पेश करनी होती है कम से कम 30 दिन के लिए, चाहे वो एक सेशन में हो चाहे दो सेशन में हो। और ये नोटिफिकेशन यहाँ पे जब पास होगी तभी कंपनीज एक्ट की धाराएँ एलएलपी के ऊपर लग पाएँगी। सेक्शन 68 कहता है ई फाइलिंग, तो जितने भी कागज आपने रजिस्ट्रार के पास फाइल करने हैं वो इलेक्ट्रॉनिक ही फाइलिंग होगी, और आप रजिस्ट्रार साहब से जितने भी आपने डॉक्यूमेंट दिए हैं आप एक कोई उनकी कॉपी एंड एक्सट्रैक्ट ले सकते हैं। और नेचुरल है इसके ऊपर रजिस्ट्रार को क्या करने होंगे, डिजिटल सिग्नेचर करने होंगे। तो अगर इस तरह से आपको कॉपी मिलती है तो वो एक तरह से ट्रू ओरिजिनल कॉपी हो जाएगी, और, और वो कोर्ट में एक बहुत बड़ा सबूत होगा कि एज गुड एज ये एक सही कॉपी है। With this we are to the last section which is very very important one also, and that is section number 69। तो 69 क्या कहता है, जब भी ये फाइलिंग के ऊपर ही लिंक करूंगा मैं इसको, ध्यान दीजिए 69 की तरफ कि, अ, filing after एक्सपायरी ऑफ टाइम, मतलब जैसे आपने देखा एनुअल रिटर्न 35 में हमें फाइल करनी थी within 60 days of end of financial year, तो 60 दिन बीत गए, क्या हम उसके बाद कर सकते हैं? The answer is yes. तो आपको यहाँ पे एक तरह से 300 दिन आपको एक्स्ट्रा मिलते हैं, उसमें आप फाइल कर सकते हो, लेकिन यहाँ आपको एडिशनल फीस लगेगी भैया, जो नॉर्मल है वो तो लगनी ही लगनी है, और ये लगेगी रुपीज़ हंड्रेड पर डे के हिसाब से सौ रुपये एक्स्ट्रा लगेंगे। और यहाँ इंटरेस्टिंग 69 में ये भी बताया गया, इवन फाइलिंग आफ्टर 300 दिन बीत जाने के बाद भी आप कर सकते हैं, बट यहाँ पे आपको क्या लगेगी, कुछ पेनल्टी या कह लीजिए आपकी कुछ लाइबिलिटी तो बनेगी, क्योंकि आपने 300 दिन का जो एक्सटेंशन का टाइम था वो भी यूज़ कर लिया है। तो स्टूडेंट्स ये थी मेरी तरफ से fast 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 revision. Hope so, क्योंकि आपने अगर पहले पढ़ा है तो आपको अच्छी यूटिलिटी मिली होगी, और इतनी तेज पढ़ाना कोई आसान काम नहीं है, मेरी हालत टाइट हो गई है, but nevertheless have a good time and good luck, God bless.